हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube channel cooking and home decor में स्वागत है। आप सब कैसे? मैं ठीक हूँ। आज के फिर से कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहला मेरा जहाँ पर देखिए एक ऑर्गेनाइज़र का आ गया। ये मेरे पास एक बिल्कुल छोटा सा खाली बॉक्स था, तो मैं इसका ही आज ऑर्गेनाइज़र शेयर करूँगी। एक साइड से जहाँ पर देखिए ऊपर वाली साइड मैंने कट कर दिया। ये जो हमने कट किया तो ये थोड़ा ओपन हो गया, तो उसको हम जो साइड से ओपन हुआ है उसको हम सेलो टेप की हेल्प से अच्छे से चिपका देंगे। तो ये हमारा जो ऑर्गेनाइज़र होता है बिल्कुल फ्री की बेकार की चीज़ों से मतलब बन के तैयार हो जाता है। ऐसे ऑर्गेनाइज़र जो होते हैं हमारे घर में काफ़ी काम आते हैं। जहाँ पर नमकीन के चिप्स के पैकेट का भी हम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास वाइट वेस्ट पेपर हो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर गिफ्ट रैपर हो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपके पास अवेलेबल हो उस चीज़ के आप जहाँ पर वरतों कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए मैंने जो पीस कट कर लिया, अब फेविकोल की हेल्प से मैं जहाँ पर बॉक्स के ऊपर ये वाइट पेपर है मेरे पास, इस पर मैं चिपका दूँगी। जहाँ पर देखिए फेविकोल से बहुत अच्छे से ये चिपक जाते हैं। अगर हमारे पास बड़ा बॉक्स हो तो हम बड़े बॉक्स का भी ये बना ऑर्गेनाइजर सकते हैं। तो जहाँ पर मैं पेपर चारों साइड से अच्छे से चिपका दूँगी। अगर बड़ा है आपके पास तो बड़े का बड़ा ऑर्गेनाइज़र बन के तैयार हो जाता है। जहाँ पर मैं एक छोटा था उसका ही ऑर्गेनाइज़र तैयार करूँगी। जहाँ पर देखिए मैंने पेपर है जो मेरे पास, वो मैंने चारों साइड से जहाँ पर चिपका दिया, अंदर वाली साइड को फोल्ड कर दिया और अच्छे से देखिए ये चिपक गया। तो अब इस पर क्या करेंगे, एक साइड पर डबल सेलो टेप लगा दूँगी। डबल सेलो टेप से हम दीवार पर इस बॉक्स को चिपका सकते हैं। तो ये बॉक्स हमारे छोटे-छोटे जो चीज़ें होती हैं उसको रखने के लिए बहुत काम आते हैं। इसका हम मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट टिप्स नेक्स्ट टिप्स है कि हम अपने जो किचन है सिंक के पास एक मैट को ज़रूर रखें, क्योंकि मैं जब हम सिंक में काम करते हैं थोड़ा बहुत पानी गिर जाता है, इस मैट से हम क्लीन कर सकते हैं। क्योंकि हम जब रसोई में काम करते हैं तो किचन में हम बर्तन धोते हैं, वेजिटेबल्स वॉश करते हैं तो पानी गिरता है, तो हम इस मैट से बहुत इजी तरीके से क्लीन कर सकते हैं।
और नेक्स्ट टिप्स है, हम जब बर्तन अपने सिंक में वॉश करते हैं, जो हमारे जहाँ पर स्कॉच ब्राइट होता है, स्टील वूल होती है, तो उनको सुखाना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो उसके लिए ही जहाँ पर छोटा सा मैं टिप्स दूँगी, आप ये क्लिप लगे, लेकर उसको ऐसे हम हैंग करके रख दें तो जो ऐसे स्क्रबर होता है, स्टील बॉल होती है, बहुत इजी तरीके से हमारा ये सूख जाता है। तो ये सूखने के बाद बिल्कुल क्लीन हो जाता है, नहीं तो क्या होता है इसमें काफ़ी पानी होता है, जिससे हमारा साबुन भी काफ़ी वेस्टेज हो जाता है। जब हम इसको स्कॉच ब्राइट को साबुन के बीच में रखते हैं तो इनसे साबुन काफ़ी वेस्ट होता है। तो नेक्स्ट टिप्स जहाँ पर देखिए आ गया, हमारे किचन में ही ऐसे काफ़ी वायर्स होती हैं तो ये काफ़ी बिखरी रहती हैं। तो हम इनको भी इन क्लिप की हेल्प से, जिन क्लिप्स का हम अपने कपड़े जब सुखाते हैं उन उन पर लगाते हैं, उन क्लिप की वरतों जहाँ पर भी हम कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए क्लिप लगाकर मैंने सारी जो वायर थी जहाँ पर देखिए बिल्कुल जहाँ वायर इकट्ठी करके हैंग हो गई, तो ये अब बिखरी नहीं रहेंगी, अब बिल्कुल इकट्ठी सेट ऑर्गेनाइज़र रहेंगी। तो नेक्स्ट टिप्स यहाँ पर मेरा आ गया। देखिए ऐसे हम वेजिटेबल जब शिमला मिर्च कट करते हैं तो क्या होता है कि इसके बीज होते हैं वो काफ़ी जगह में मतलब बिखर जाते हैं, जिससे काफ़ी हमारी जहाँ पर शिमला मिर्च को कट करते हैं वहाँ गंदगी फैल जाती है बीज की। तो हम ऐसे अगर शिमला मिर्च को देखिए ऐसे हम अगर कट करते हैं, जहाँ पर देखिए ऐसे मैं चारों साइड से कट कर दूँगी। ऐसे कट करने से जो बीज बीज हैं इसमें वो बिल्कुल आराम आसानी से बाहर निकल आएँगे और बिखरेंगे भी नहीं। ये देखिए ऐसे कॉर्नर बीच में इकट्ठे ही हमारे बीज रह गए, तो ये बिखरे नहीं, हम इसको बहुत इजी तरीके से निकाल सकते हैं। ये छोटे छोटे टिप्स होते हैं, बट इन टिप्स की हेल्प से हम हमारा जो काम होता है बहुत इजी तरीके से कर सकते हैं। इनसे कब पैसे की भी हमारी बचत होती है और टाइम की भी बचत होती है, तो हमारे काम बहुत आसान हो जाते हैं। जहाँ पर देखिए ये बीज इकट्ठे ही मेरे हाथ में ऐसे मैंने उठा लिए और बिल्कुल भी जहाँ पर देखिए बिखरे नहीं, और ये मेरी प्लेट भी थी बिल्कुल क्लीन रही। तो अब जैसे भी हमने शिमला मिर्च सब्जी बनानी हो, नूडल्स में डालनी हो, वैसे तरीके से हम बहुत इजी तरीके से कट कर सकते हैं। तो अगर ये टिप्स आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
तो अगर आप मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब करके रखा है उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। और नेक्स्ट यहाँ पर देखिए वेजिटेबल को ही लेकर टिप्स है। ये आजकल देखिए करेले काफ़ी आते हैं, तो ये करेला होता है हमारी सेहत के लिए भी बहुत लाभदायक होता है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी होता है। तो करेला है जो डायबिटीज़ के पेशेंट उनके लिए तो बहुत अच्छा होता है। मैंने यहाँ पर ये करेले गोल गोल कट कर लिए थे और एक पैन में डाल डालकर अब इनको थोड़ा सा मैं पका लूँगी। तो जब तक ये लाइट ब्राउन हो जाते हैं तब तक हम इन करेलों को पकाएंगे। तो ये हम जो है बिल्कुल गैस अपनी है वो कम रखेंगे। तो ऐसे देखिए यहाँ पर देखिए लाइट ब्राउन हो गए तो मैंने निकाल लिए। अब ये हम स्टोर करके भी रख सकते हैं, इकट्ठे ऐसे हम फ्राई करके रख लेते हैं तो स्टोर कर सकते हैं। जब भी हमने खाना खाना हो तब इनमें थोड़ा नमक, थोड़ी मिर्च और थोड़ा सा आम चूर्ण डालकर ये हम सलाद की तरह खा सकते हैं। जब भी हम खाना खाएं तो इनको भी हम सलाद की तरह खा सकते हैं, जो कि ये खाने हमारे सेहत के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। तो ऐसे बनाने से ये टेस्टी भी काफ़ी लगते हैं, तो इनको बनाने में टाइम भी बहुत कम लगता है। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट टिप्स आ गया मेरा वैसलीन को लेकर। तो वैसलीन को हम यूज़ करेंगे। तो ये देखिए वैसलीन ली और मैंने ली है टिश्यू पेपर। तो वैसलीन का पहले मैं यूज़ करूँगी अपने किचन में ही। तो ये कहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं, जो हमारी देखिए किचन में टैप्स काफ़ी होती हैं, जिनका जो मटेरियल होता है स्टील का होता है, उन पर ऐसे थोड़ी सी वैसलीन लेकर हम ऐसे लगा दें। हाथ से ही हम अच्छे से इन पर लगा दें, क्योंकि इन पर भी जो काफ़ी ये पानी की वजह से इन पर काफ़ी धब्बे बन जाते हैं, तो वो देखने में भी अच्छे नहीं लगते, मतलब ये टैप्स गंदी लगती हैं। तो हम ऐसे वैसलीन लेकर इनको क्लीन कर सकते हैं, जो कि बहुत इजी स्टेप है। ऐसे ही मैं सब टैप्स जो किचन में थी उन पर ऐसे लगाकर, जहाँ पर देखिए हाथ से ही मैं ऐसे लगा दूँगी और टैप्स हैं बिल्कुल क्लीन हो जाती हैं। तो ये वैसलीन लगाने से क्या होगा कि इन पर पानी है जो बिल्कुल भी टिकेगा नहीं, तो ये जल्दी से इनका इन पर दा, दाग धब्बे नहीं पड़ेंगे। तो जहाँ पर देखिए लगा दिया, अब लिया मैंने टिश्यू पेपर और टिश्यू पेपर से ऐसे क्लीन कर दूँगी, क्योंकि वैसलीन लगाकर हम ऐसे छोड़ छोड़ेंगे नहीं, टिश्यू पेपर से अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। और क्लीन करने के बाद फिर से एक बार टिश्यू पेपर से फिर से एक बार इनको क्लीन कर लें। तो ऐसे ही हम इनकी क्लीनिंग बहुत इजी तरीके से कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए बिल्कुल क्लीन हो गया था। तो आपको टिप्स ज़रूर ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। जहाँ पर देखिए बिल्कुल टैप्स थी मेरी क्लीन हो गई। अब आ गई हूँ मैं बाथरूम में और बाथरूम की जहाँ पर देखिए टॉयलेट सीट का जो बटन है उस पर भी ऐसे मैं वैसलीन थोड़ी लेकर क्लीन कर दूँगी, क्योंकि इन पर जो होता है ना साबुन के ही जहाँ हाथ लगने से ही दाग धब्बे हो जाते हैं। तो ये हम बहुत इजी तरीके से कर सकते हैं। और जहाँ पर देखिए मेरी जो बाथरूम की थी बाकी टैप्स उनको भी मैं क्लीन ऐसे ही कर लूँगी। बाथरूम में जो भी मटेरियल स्टील का लगा हो हम ऐसे वैसलीन लगाकर क्लीन कर सकते हैं। अगर हमारे पास ऐसे देखिए गर्मियाँ भी आ गई तो हम वैसलीन की कम वरतों करते हैं। अगर हमारे पास जो एक्सपायरी वैसलीन हो उसका भी हम यूज़ कर सकते हैं। ऐसे अगर क्लीन हम हफ्ते में एक बार कर लें तो रोज़ रोज़ क्लीन करने का झंझट ख़त्म हो जाता है।